जात पात या जाती और पतन ये जो जाती सब्द है और जात सब्द है इसकी व्याख्या इसकी जो आख्या है या कू व्याख्या है ये अभी बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि घम को भगवान बुद्ध की तरह से सोचना और समझने में बड़ी दिक्कत आती है भगवान बुद्ध तो ना राइट ना लेफ्ट थे वो तो बलुकुल स्टेट फारवर थे यानि कि मनुष्य की कल्यान के सारे काम करते थे मगर लोग जब व्याख्या करते हैं तो कहीं कुवैख्या हो जाती है कहीं सुवैख्या हो जाती है अपना उसमें कुछ मिला दिया अपना कुछ जालाश तो उसकी कुवैख्या हो गई और अगर बहुत ज़्यादा इसको करोना में ही करने चले तो सूव्याख्या हो गई किरहा हमारे किसे कोई लेंदर नहीं है मगर ना कूव्याख्या की जो होता है ना सूव्याख्या की जो होता है यहां सिर्फ व्याख्या की जो होता है जड़ी भूत, यानि कि बिल्कुल कठोर, ठद माने जड़ होता है एक पैसे, जड़ी भूत या कठोर, और जाती का मतलब उसने जो लिया हुआ है, जो व्याक्या क्यों है, जाती का मतलब जो आज का लोग भारत में जाती-जाती करके खेलते हैं, जो जाती-जाती करके एक द लोग खेल रहे हैं जाती जवाद करके जाती जादी करके भगवान बुद्ध ने जो ये सब्द दिया है जाती थद जाती थद का मतलब कुई लोग समझते हैं थद का मतलब अभिमान है अभिमान नहीं है जाती थद का मतलब है जनम की कठोटा या द्रड़ता अब जनम की कठ उत्पत्ति होने से, पैदा होने से, जात और उत्पत्ति का सिर्फ एक ही मतलब है, पैदा होना, उत्पन होना, और वो कुछ भी चीज पैदा हो सकती है, कुछ भी चीज उत्पन हो सकती है, वो मनुस्य भी हो सकता है, वो प्राणी भी हो सकता है, और कोई अगर आप ने चीज पैदा करते हैं, तो उसको भी कह सकते हैं, कि ये इसका जात दिवस है, यानि इस दिन इसको पैदा हुआ, या जाती दिवस है, यानि इस दिन ये पैदा हुई, बनी, तो सबसे पहले ये समझे हैं, क्योंकि जब भवान बुद्ध कहते हैं, जाती दुखा, जरा दुखा, व् बाता है FF अब्र σता हमें ऑफ्याद है निय lovelyolph है। निया उठी तो दो पू है। यानि एक अवर्न था और एक सुमर्न था। जो यहां के काले लोग थे और अवन का मतलब है वन माने रंग होता है तो वन का मतलब जिसमें रंग ना हो यानि ए वन बिना रंग का यानि सफेद लोग जो बाहर से आए तो रंग भी दो थे वन भी दो थे तो भगवान बुद्ध का जो जाती है जाती से मतलब उत्पन होना प्मरजन है वटले सेटेस में एक वार और क्या कहते हैं, सबसे पहले जब उनको बहुत ही ख्यानप्रात होता है पेट के नीचे, पीपल की पेट के नीचे तो क्या कहते हैं अनेक जाती संसारंग अनेक जाती संसारंग अनेक जाती संसारंग का मतलब क्या दुनिया में क्या अनेक जाती है अनेक जाती का मतलब जैसा भारत में जाती चलती है ऐसी है क्या जैसे भारत में 6,753 जाती है ऐसी दुनिया में बिखरी पड़ी है दुनिया में दोर कहीं जाते सिस्टम है नहीं और संसार का मतलब भी यहां वर्ड दुनिया नहीं है संसार का मतलब है से माने निज और सार माने अपना जो तत्व होता यानि स्वैम का तत्व यानि कि मैं यानि सरीर तो वो कहते है अनेक जाती संसारंग यानि कि अनेक बहुत सारी जाती हैं, जाती का मतलब जनम हैं, उत्पत्ती हैं, बहुत सारी उत्पत्ती हैं, संसारंग माने इस सरीर के अंदर, यानि यह जो सरीर है अचानक नहीं बना हुआ है, यह सरीर एक सेल से, दो सेल, तीन सेल, चार सेल, पांस सेल, एक औरगन, दो चोटा जानवर, बड़ा जानवर, बड़ा जानवर, चोटा सौफवेयर, बड़ा सौफवेयर, बड़ा सौफवेयर, बड़ा सौफवेयर, यानि एक वाइरस से लेके और जो मनुस्से यहां तक बना है, और वो खरवो इसके उत्पत्तियों में हुआ है, और वो खरवो वार उत्पत्ती हुई है, तो यहां जाती और जनम का मतलब, जब हम यह कहते हैं कि जात पात, तो जात पात का मतलब है, जात माने जनम और पात माने गिरना, यानि पतन होना, तो जनम होना और गिरना, यानि खतम होना, जनम होना या मरना, जनम मरन, तो जनम मरन को जात पात भी बो तो ये जो सब्द है जातपात दोनों साथ चलते हैं जनम भी है जनम मरण साथ चलता है पराने समय में जातपात साथ चलता है पात बाद में बना है पहले पातू बोलते थे पातू या पातन पातू और पातन दोनों ही का मतलब गिरना होता है अब आप ये देखिए कि कितने सा 6,700 जाती हैं उससे सम्मदित नहीं है इसको अपने दिमाग में किलियर करें बलकुल और कोई ये कहता है कि सुमित भंगी के नाम से उसमें कुछ लिट्रेचर है या उपाली नाई के नाम से लिट्रेचर है तो 6,743 जाती है बस और कहीं नहीं है और नाई और भंगी जो भंगी का तो मैंने क्लियर आपको बताया है और नाई उस समय जो बोलते थे वो अलग क्रिया हो सकती है मतलर नाई का मतलती ये नहीं है कोई बाल बनाने वाली बारवर की दुकान है उस तरह भी नहीं था बड़ी मुस्कित से तो तामा आया होगा महाँ और तामे से पहला कै जब उनकी बाहर आके निकल के अपनी दिख्था जब उनकी हुई और बाहर आए तो जंगल में आके उनकी खुद अपने बाल अपने आप काटे हैं तो इसलिए ये छोड़ छोड़ी बात हैं इनको भूल जाएए क्योंकि साहित्य में बहुत सारी चीज़ें समय के अनुसार धाल मिल हो जाती हैं प्योर उसको निकाल लीजिए तो आपको फायदा होगा तो सुनिए जाती है कितने सारे सब्द पाली के अंदर हैं जात माने उत्पन होना घटित होना जात माने संग्रह भी और प्रकार भी है जात दिवस का मतलब है जनन दिन जनन दिन को बोलते हैं जात दिवस यानि उत्पति दिन जिस दिन आप तो आप जनन दिन मनाते हैं जात दिवस मनाते हैं जाती दिवस मनाने हैं आप इसको बोलिए कि मेरा जाती दिवस है, मेरा जाती दिवस है, पिछली वार मैंने खास तोर से एक पोच डाली थी अपने बत्डे पे, कि आज मेरा जाती दिवस है, पांच जुलाई को फिर मेरा जाती दिवस है, जात दिवस है, आप अगर मुझे सुपकामना है, मंगल का कि मेरा जाती दिवस है पासतारे को जनम दिवस है मेरा ये कोई जाती वैसी नहीं है जो लोगों ने वैसी हवा में बनाई हुई है फिर देखिए जात रूप जात रूप का मतलब है कि जात माने जनम होना अपन होना रूप माने होता है शरीर यानि बच्चा जब पैदा होता तो उसके सरीर को कहते है जात रूप कैसा होता है वो लगबग ऐसा होता है सुनहरे जैसा होता है कि भारत के लोग काले होते हैं तो बच्चा लगबग सुनहरा होता है बच्चा पेट पे रहता है तो सनलाइट नहीं पहुंसती तो वो काला नहीं होता सुनहरा होता है तो उसक जात वेद वेद वेदनाय होता हैं, जात माने उतपत्ति, उतपत्ति के जो वेदनाय होती हैं, बड़ी तीबर होती हैं, अगनी वाली होती हैं. किसी जानवर से पूछिए जब बच्चा पैदा होता है तो उस समय उसकी कैसी वेदनाय आती है चोगी मैं तो माता हूनी एक्समिस नहीं है मगर इसमें लिखा हुआ है कि अगनी जैसी होती है आग जलती है शरीर में ऐसी वेदनाय होती है तो जात वेद को अगनी वाली वेदनाय बोलते है फिर आता है जातिक खे जातिक का मतलब है जाति का खे यानि जनम का खे ये बार बार आएगा बार बार आएगा जब भी भग्मान बुछ से पताएंगे जातिद का मतलब है जातिद का जातिद का मतलब है जातिद का मतलब है द्रड निश्यवाला है जातिद का जातिद का अभिमान नहीं है यह आज की जातिद का अभिमान के रूप में इसको लेते हैं वो बलगल गरत बात है यानि जनम ही ख़तम हो गया आगे अब जनम ही कोगा। वो जो अनेक जाती संसार में होती हैं बहुत सारी जनम होते हैं उखतम कर दिये, ये बुद्ध ने develop किया, ये बुद्ध ने शिखाया और ये बुद्ध ने खुद भी अपना जनम को terminate किया, बुलकुल जड़ से खतम कर दिया एनिलेट कर दिया फिर आता है जाती फल जाती फल का मतब होता है कि जो आपने कम किया है जीवन में जनम का उसका फल कैसा है वो कैसा फल प्राप्त होगा फिर आता है जाती मन्तू यानि जो जाती वाला यानि जन्तु बोलते है उसको और एक सबसे इसमें इंपोर्टेंट है जाती वाद जाती वाद को तो आज के समय में हम ये समझ लेते हैं कि जाती जाती खेलने हैं आपस में जाती की क्या उंच क्या नीचे है इसको जाती वाद बोलते हैं पुराने समय में जाती वाद का मतलब ये नहीं था, पुराने समय में बुद्ध के समय में था, जाती वाद का मतलब था, जो जनम के सिध्धान्त हैं, यानि के जिन सिध्धान्तों के तहत में जनम होता है व्यक्ति का, जिन सिध्धान्तों से जनम चलता है, जिन सिध्धान्त स्वयम निज पून हो जिसको जनम से पून हो जनम जिसको अच्छी तरह से सफल जनम हो जाता है संपून हो जाता है उसको जाती संपन दोलते हैं और फिर आता है जाती सर और जाती सुमना जाती सुमना मतलब जिसका जनम से जनम से उत्पति से सुमन है अच्छा मन है और जातिस सर को मतलब है जो जाति से सती जो अवस्था है उसमें रहता है सती पठान में रहता है जातिस सर को मतलब है जनम से ही सती अवस्था में रहता है भगवान गुद्गी देशना में रहता है कहता है ये तो जनम से ही बहुत ज़्यादा सती है बहुत ज़्यादा धंगा पालन करता है उसको जाते सर बोलते हैं तो जात के यहां, जाती के यहां बहुत सारे सब्सक्राइब हैं इसके लावा और भी पाली में आते जा जाते रहते हैं तो ये बिल्कुल इस्पष्ट करें कि आपका जब जनन दन आता है तो उसको आप लेखें जाती दिवस जात दिवस जब हमारे महापुर्सका किसी का बज़ड़े आता है बगवान बुद्ध का आता है या पावसा वमेड कर गाता है या जोती वफुले काता है या सपना टसोक काता है या चंदगुप्त मौरे काता है या साहुजी महाराज काता है तो आप उस पे जनन दिवस की बज़ा लिखें जात दिवस जाती दिवस फिर आपको क्लियर होगा धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते है, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ वितना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संघन शरनं गर्चा में पतं शरनं गर्चा में संघन शरनं गर्चा में संघन शरनं गर्चा में संघन शरनं गर्चा में संघन शरनं गर्चा में संदंशरनंगचानी